आखिरकार Nitish Kumar ने आधिकारिक तौर पर एक बार और पलटी मार ली है और कांग्रेस पार्टी सत्ता से विपक्ष में चली गई है। मेरे साथ हैं कांग्रेस विधायक दल के नेता शकील अहमद खान साहब। मुस्कुरा रहे हैं आप, लेकिन क्या अंदर कोई दर्द भी है? विपक्ष में चले गए सत्ता से।
नहीं, ये तो और भी बेहतर हुआ। चीज़ों को हम लोग बहुत पहले समझ रहे थे, आपके सामने नहीं कह रहे थे। ये और बेहतर हुआ कि जनता दल यू की का जो पूरा दृश्य है पिछले सत्रह अठारह सालों से, वो हर रोज़ हमेशा आश्कार होता रहता है और हमेशा वो भारतीय जनता पार्टी और उसकी विचारधारा के साथ ही रहते हैं। अगर आपको इतिहास याद होगा तो जनता दल यू ने जब अपनी शुरुआत की थी तब ये कहा था कि हम कुछ भी हो जाए, मिट्टी में मिल जाने वाली बात तो वो लोग हमेशा करते हैं, तो हम 370 के ऊपर कोई नहीं होने देंगे, राम जन्म बाबरी मस्जिद के ऊपर कुछ नहीं होने देंगे। इस तरह के तीन एजेंडे के ऊपर हमेशा वो कहते थे कि नहीं, हम इसको हटा देंगे। एक बार तो मैनिफेस्टो से हटाने का प्रयास किया था अटल बिहारी वाजपेयी के ज़माने में, लेकिन फिर उनके साथ, फिर उनके साथ। तो ये जो समाजवादी चिंतन के बारे में वो कहते हैं और उसका प्रयास कभी नहीं करते। Bihar और देश की जनता इस बात को इस तरह से देख रही है कि जैसे कि वो ये चाह रही है कि यह किस तरह के लोग हैं, क्या इस धरती पर इस तरह के लोग भी रहते हैं, क्या इस निज़ाम में जो व्यवस्था को Janata Dal U as a party चलाना चाहती है और उसमें अजीब अजीब अनमोल तरह के लोग हैं वहाँ।
दो सवाल और है, इन्हीं को फिर आप लोगों ने कैसे मुख्यमंत्री बनाया जब पिछली बार आपके साथ आए, और इनको तो प्रधानमंत्री उम्मीदवार बनाने की
कितनी बार अब क्या होता है कि कितनी बार अपने आप को सामने रख करके कस्में खाते रहे, उनके कस्मों का की अगर फहरिस्त बनाई जाए तो सफ़े के सफ़े ख़त्म हो जाएंगे कि भारतीय जनता पार्टी से कोई मतलब नहीं। और भारतीय जनता पार्टी को देखिए, अमित शाह का बयान कि चाहे कुछ हो जाए हमारे लिए इनके दरवाजे दरवाजे हमेशा के लिए बंद है। तो यह लोग बहुत बड़े अपॉर्चुनिस्ट हैं। इस देश की जो समानता है, जो इस देश का आर्थिक विकास है, इन सब के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यू गई है और जाती रहेगी।
क्यों टूटे? आखिर वजह आपको क्या नजर आती है, Nitish Kumar क्यों छिटके?
ये समझ में नहीं आता, लेकिन इतनी बात तो समझ में आती कि परिवार से मोह गया नहीं था। जिस परिवार में पले बढ़े, जिस परिवार को पाला इन्होंने, भारतीय जनता पार्टी को ढोया, उसको यहाँ बढ़ाया, तो वो मोह जाता नहीं है। और मन से शांति के प्रिय तो ये रहे नहीं कभी।
ठीक है, तो निशाना साधा जा रहा है जो कि जाहिर सी बात है कांग्रेस की तरफ से Nitish Kumar पर। कैमरा पर्सन निखिल रस्तोगी के साथ जैनेन्द्र, ABP NEWS, पूर्णिया।